नमस्ते, Overview में आपका स्वागत है। हमेशा की तरह तीन की जगह चार प्रश्न। पहला, क्या जज साहब की अदालत टीवी स्टूडियो में भी चलेगी? दूसरा, क्या सरकार सोशल मीडिया की आवाज बंद कर पाएगी? तीसरा, राज्यपाल सरकारी बिल पर कब तक बैठे रह सकते हैं? और चौथा, कुछ व्यभिचारी बीजेपी में भी क्यों सदाचारी नहीं बन पाते हैं? आ, इन पे विस्तार से चर्चा करने से पहले आपसे एक आग्रह, चैनल को सब्सक्राइब करें और अगर हो सके तो चैनल की मेंबरशिप भी ले लें। मेंबरशिप का मतलब कि हर महीने आपको एक छोटी रकम हमें देनी होती है और अगर आप हर महीने का कमिटमेंट नहीं करना चाहते हैं तो वन टाइम, एक मुश्त एक बार भी आप हमारी आर्थिक सहयोग कर सकते हैं, जिससे हमें चैनल चलाने में आसानी रहती है। तो सबसे पहली बात, क्या जज साहब की अदालत टीवी स्टूडियो में भी चलेगी? ये बात मैं इस रेफरेंस से कह रहा हूं कि एक देखिए, पहले जो high court के जज या डिस्ट्रिक्ट कोर्ट जो जज था ये बहुत ही पवित्र वो माने जाते थे। जज साहब लोग अपने, मुझे बिल्कुल ठीक से याद है, अपने नज़दीकी लोगों के रिश्ते में, बर्थडे में, पब्लिक सेलिब्रेशन में मेजॉरिटी ऑफ the जज, बहुत रेयरली कोई सुना हो तो सुना हो, नहीं जाते थे, वो पब्लिक अपेयरेंस नहीं होते थे। अब बात दूसरी, अब तो पेज थ्री पे भी जज साहब लोग आते हैं, पब्लिक अपेयरेंस में भी जाते हैं, हर तरह की पार्टी में जाते हैं, इत्यादि इत्यादि। अभी हाल में ममता बनर्जी के जो भतीजे हैं abhishek banerjee, वो एक किसी मामले में Calcutta High Court को लेके उनकी कुछ समस्याएं हुई, जिसको लेके वो सुप्रीम कोर्ट गए थे। जो जज इसमें इन्वॉल्व हैं, जिसके अगेंस्ट ये सारी बातें हो रही हैं, वो justice abhijit gangopadhyay हैं। justice abhijit gangopadhyay दो मई 2018 में कलकत्ता में जज बने और उनका थोड़ा सा यह है कि वो थोड़ा टीएमसी के प्रति थोड़ी वो सख्ती दिखाते हैं, ये वो शुरू से दिखाते रहे हैं। उन्होंने ही हालांकि रिक्रूटमेंट जो स्कैम की प्रोब सीबीआई से ऑर्डर करने का आदेश उन्होंने ने दिया था जनवरी के शुरुआत में, और उसके बाद उस पर सीबीआई ने प्रोब भी शुरू की, काफ़ी अरेस्ट भी हुए और ये भी फैक्ट है कि इस तरह का स्कैम हुआ था। 20 सितंबर 2022 को एबीपी आनंदा, ये बांग्ला चैनल है एबीपी का, उसमें एक इन्होंने इंटरव्यू दिया, जज साहब ने इंटरव्यू दिया और उसमें उन्होंने कई बातें कही। उन्होंने एक तो जो बात जो मतलब सार्वजनिक रूप से उन्होंने कही टीवी के ऊपर, तृणमूल कांग्रेस के जनरल सेक्रेटरी abhishek banerjee को उन्होंने कहा कि इनको तीन महीने की सजा ये कहने के लिए होनी चाहिए कि बीजेपी और judiciary are hand in gloves. अब ये एक TV इंटरव्यू दे रहे हैं, उनसे टीवी से पूछा जा रहा है और वहां पे ये अपना आ, मतलब जो होता है ना कि जजमेंट भी पास करते जा रहे हैं कि इस जुर्म के लिए कि इन्होंने कहा था कि बीजेपी और judiciary are hand in gloves, इसके लिए इनको तीन महीने की सजा देनी चाहिए। ये वहां पे भी अपना अदालत लगाए हुए थे। फिर उन्होंने आगे कहा, कोई ये ये गलती से निकला हुआ जुमला नहीं था। उन्होंने आगे कहा कि मैं जानता हूं कि इस बात को लेकर कंट्रोवर्सी होगी, लेकिन फिर भी मैं ये कह रहा हूं। तो मतलब वो जज साहब हैं, एक तो थोड़ा जज साहब हैं तो आम आदमी से थोड़ा ऊपर हैं, उनकी कुर्सी भी थोड़ी ऊंची होती है, उनकी कुर्सी पे जो कवर लगता है वो भी ज़्यादा सफ़ेद होता है, वो सारी चीज़ें। जज साहब तो आम इंसान से थोड़ा ऊपर रहते हैं ना। उसके बाद भी वो ये सब जानते हुए ये सब कह रहे हैं। उन्होंने वो यही नहीं रुके, उन्होंने उस TV इंटरव्यू में साफ साफ कहा कि जब ये बात abhishek banerjee जो एक राजनीति राजनीतिज्ञ हैं, उन्होंने ये कही थी तो उस समय मैं लद्दाख में था, और उन्होंने कहा मुझे abhishek banerjee के इस रिमार्क पे ऐसा लगा, मुझे बहुत गुस्सा आया और मैंने कहा कि मैं वापस लौटूंगा, इनको समन करूंगा और इनके ऊपर क्या-क्या मुकदमा चला दूंगा। लेकिन कहा कि जब तक मैं वापस आया तब तक किसी और की पिटीशन थी और उसको एक डिवीजन बेंच ने सुन के मतलब ये आके abhishek banerjee को, जिसको कहते हैं ना, मज़ा नहीं चखा पाए। अब ये जज साहब एक TV इंटरव्यू में ये सब बता रहे हैं कि लद्दाख में उनको कैसा देख के वो लगा, और हम लोग ये मानते हैं कि जज के कोई सब दिखाई नहीं पड़ता है कि कौन है क्या नहीं है। खैर, फिर 26 नवंबर को इन्हीं जस्टिस गंगोपाध्याय ने कहा, किसी एक और पिटीशन को सुन रहे थे तो उसमें उन्होंने कहा कि मुझे लगता है कि इलेक्शन कमीशन से, से कहना होगा कि टीएमसी का जो रिकॉग्निशन है वो कैंसिल कर दिया जाए। मतलब ये अब खुलेआम अपना कोर्ट में बैठ के ये अपने ऑब्जर्वेशन दे रहे हैं कि अब टीएमसी का जो रिकॉग्निशन है वो कैंसिल कर दिया जाए। उन्होंने ये भी, उन्होंने धमकी के हद तक कहा कि मैं इस तरह का डिसीजन दे दूंगा जो unprecedented in the history in the country है, जो आज तक ऐसा नहीं होगा, जो लोग याद रखेंगे, सब मालूम नहीं। तमाम बातें उन्होंने उस समय उस दिन कही। अभी क्या हुआ कि 13 अप्रैल 2023 में जस्टिस गंगोपाध्याय जी ने ईडी और सीबीआई को डायरेक्ट किया कि आप जाके क्वेश्चन करिए abhishek banerjee से और जल्दी से जल्दी क्वेश्चन करिए। और बाद में उन्होंने ये भी कहा कि ये जो प्रोबिंग एजेंसीज हैं इनके किसी भी अफसर के अगेंस्ट कोई F R F I R दर्ज नहीं होगी। मतलब एक तरह से खुली छूट दे दी, आप जो करना है करो, आपके अगेंस्ट एफ I R नहीं होगी, आप मनमाने ढंग से जांच करो।
इन सारे उसके अगेंस्ट, इस ऑर्डर के अगेंस्ट abhishek banerjee सुप्रीम कोर्ट में अपील की है। सुप्रीम कोर्ट में इनकी अपील को Chief Justice of India और जस्टिस नरसिम्हन की बेंच ने सुना और उनका ये ऑब्जर्वेशन है कि जजेस can not give interviews on the cases they are hearing. जिस केस में वो सुनना है उसमें इंटरव्यूज, मेरे हिसाब से तो कहीं पे भी इंटरव्यू नहीं दे सकते हैं। वो judicial बातें करें, उसमें बातें करें, लेकिन आप केसेस पे अगर इंटरव्यू दे रहे हैं, वो चाहे दूसरे की कोर्ट में भी चल रहा हो, ये मेरे ख्याल में वाजिब चीज़ नहीं है। चीफ जस्टिस उस बेंच ने रजिस्ट्री को डायरेक्टिव किया है कि जज साहब से का जवाब लेके फ्राइडे तक, मतलब 28 तारीख तक उसको फाइल करें और उसके बाद वो इस पर अप्रोप्रिएट निर्णय लेंगे। कहीं कहीं आपको ये नहीं लग रहा है कि गुजरात मॉडल ऑफ जस्टिस जो है, जो बहुत आजकल चर्चा में है कि किस तरह से नरोदा गांव के सड़सठ जो अभियुक्त हैं वो सब सब लोग छूट जाते हैं, किस तरह से बिल्किस बानो केस के जो अभियुक्त, मतलब जो अभियुक्त नहीं, वो तो सजा जिनको मिली हुई है रेप और हत्या की, उनको छोड़ दिया जाता है। तो ये सब गुजरात मॉडल धीरे धीरे कहीं ना कहीं देश में हावी होता जा रहा है। अब दूसरी बात, क्या सरकार सोशल मीडिया की आवाज़ बंद कर पाएगी? ये मैं इसलिए कह रहा हूँ कि सरकार ने IT rules में रह रह के वो कई बदलाव करते रहते हैं। अभी एक हाल में एक अमेंडमेंट आया है, अप्रैल के प्रथम सप्ताह में उन्होंने किया है। अब सरकार एक एफसीयू फैक्ट चेकिंग यूनिट बनाने की बात कर रही है। वो सरकारी उसकी कंट्रोल करेगी, सरकारी उसको देखेगी, अब वो फैक्ट चेक करेगी कि ये सही है कि क्या है क्या नहीं है। ऐसा ऐसा अंदेशा है कि जब वो सरकार की जैसे ED, CBI, IT, income tax ये सब है, उसी तरह की एक एजेंसी कोई बन जाएगी जो जिसका जो मनाएगा वो वो करेगा, इस तरह की आशंका है। कुणाल कामरा इस बात को लेके बम्बई high court में एक उन्होंने पिटीशन दायर की है और उनकी पिटीशन का कहना है कि जो भी fair criticism of the government करेगा उसका प्रोटेक्शन नहीं रहेगा और इसलिए उन्होंने इस पे स्टे करने की बात कही है। और एक चीज़ और है, देखिए एक चीज़ समझना होगा, जो डेमोक्रेसी है ना, जो लोकतंत्र है, उसका एक बहुत इंपॉर्टेंट इंग्रेडिएंट फ्री प्रेस है। जो जो सरकार से प्रश्न पूछता है, जो सरकार की आलोचना करता है, ये एक एक लोकतंत्र का महत्वपूर्ण हिस्सा है, अभिन्न अंग है। बॉम्बे high court ने कामरा साहब की पिटीशन को मेंटेनेबल बता के एडमिट किया है और उनकी प्रेयर फॉर इंटरिम स्टे को उन्होंने कहा है कि हम थर्सडे को 27 अप्रैल को इसको कंसिडर कर लेंगे। तो इसकी भी संभावना है कि ये जो ऑर्डर आया है इस पर स्टे ही लग जाए। इधर से सरकार की तरफ से ये बार बार हुआ बम्बई high court में कि बॉम्बे high court में कि तुषार मेहता साहब जो सॉलिसिटर जनरल ऑफ इंडिया हैं, उनको अगले हफ्ते भाई उनको टाइम दे दिया जाए, वो अगले हफ्ते अपीयर होंगे। वो टाइम बेंच ने नहीं दिया, उन्होंने सत्ताईस मतलब उन्होंने थर्सडे सत्ताईस तारीख की डेट लगा दी है।
एक चीज सोच लीजिए जो मैं जिससे इसको करूंगा, ये दिक्कत हो रही है अभी। जब जब सोचिए ये सब रूल नहीं थे तब भी तो सिद्दीक कप्पन को ढाई साल आपने जेल में रख लिया था बिना किसी उसके। तो ऐसा आसान नहीं है। अगर high court इस पर स्टे दे देती है तो एक एक बड़ी बचत होगी, एक बड़ा भारी प्रोटेक्शन होगा सोशल मीडिया वालों के ऊपर। अब तीसरी बात पे है, हम लोग आते हैं, राज्यपाल सरकारी बिल पर कब तक बैठे रहेंगे। ये बात मैं इसलिए कह रहा हूं कि एक एक नई आदत हो गई कि जो भी बीजेपी की मैं, मैं जहाँ पे बीजेपी की सरकार नहीं है, जो जिसको हमारे प्राइम मिनिस्टर कहते हैं डबल इंजन सरकार नहीं है, जहाँ नॉन बीजेपी सरकारें हैं, वहाँ पे जो जो कि राज्यपाल तो बीजेपी की ही सरकार सेंट्रल गवर्नमेंट बनाती है, तो अपने लोगों को वहाँ जो पॉलिटिशियन रहते हैं उन्हीं को वहाँ बिठा दिया जाता है। तो वो लोग वहाँ बैठ के एक जो नया उन्होंने काम शुरू किया, उन्होंने उस ये ये कोशिश करते हैं कि वो स्टेट गवर्नमेंट किसी भी तरह से फंक्शन ना करे। क्या करते हैं, वो कोई भी बिल पास होता है विधानसभा पे उसके ऊपर बैठ जाते हैं। अब उस पर कुछ निर्णय ही नहीं लेते हैं, ना हाँ कहेंगे ना ना कहेंगे, ना रिजेक्ट करेंगे, ना वापस भेजेंगे, ना अप्रूव करेंगे, ना कंसेंट देंगे। अब वो काम अटका पड़ा है, तो इसको लेके सब परेशान है, सारी स्टेट परेशान है। केरला स्टेट है, तमिलनाडु है, तेलंगाना स्टेट, इसके अगेंस्ट सुप्रीम कोर्ट में एक पिटीशन उसने दायर की और उस पिटीशन में उनसे बहुत साफ साफ कहा कि इस, इस तरह की दिक्कत है। तो सुना तो सुप्रीम कोर्ट ने, और उन्होंने ये भी कहा कि गवर्नर्स मस्ट मस्ट एसेंट और send back bills as soon as possible. अब ये एज सुन एज पॉसिबल बड़ा वेग वर्ड है। मेरे लिए एक एज सुन एज पॉसिबल हो सकता है दो घंटा हो, किसी के लिए एज सुन एज पॉसिबल हो सकता है दो हफ्ता हो, और मेरे बहुत से ऐसे जानने वाले हैं जिनके लिए दो साल भी कोई फर्क नहीं पड़ता है, दो साल हो। तो ये एज सुन एज पॉसिबल को क्वांटिफाई नहीं किया गया है। उस पर बार बार तेलंगाना के जो वकील लोग थे और वो पिटिशनर थे, वो इस रिक्वेस्ट कर रहे थे कि इसको आप एज सुन एज पॉसिबल को क्वांटिफाई कर दीजिए, लेकिन इसको उन्होंने ये बात उनकी नहीं मानी। बस यही कहते रहे कि नहीं नहीं, इसको आप जल्दी से जल्दी स्टेट गवर्नर्स को इसको करना चाहिए एज सुन एज पॉसिबल। मुझे लगता है ये, ये आ तो गया है, लेकिन इस पर कुछ होने वाला नहीं है। गवर्नर साहब लोगों की जैसी चाल है वो वैसी ही रहेगी, वो सेंट्रल यूनियन गवर्नमेंट द्वारा बताए जाएंगे कि क्या करना है क्या नहीं करना है, और इसी को लेके वो जैसा बिल के ऊपर बैठे हुए हैं वो बैठे रहेंगे, इसमें कोई बहुत चेंज होने वाला नहीं है। अब अंतिम बात कर लें, कुछ व्यभिचारी बीजेपी में भी क्यों सदाचारी नहीं हो पाते हैं? ये मैंने इसलिए कहा कि एक एक अजीब सी खबर आई आज पेपर में। एक बालेश धनखड़ साहब हैं, ये बालेश धनखड़ साहब ऑस्ट्रेलिया में रहते हैं।
इनका पहले पुराना परिचय जान लीजिए। परिचय यह है कि ये मुख्य आदमी थे जिसमें लिखा led overseas friends of the BJP. जब हमारे मोदी साहब जा रहे थे और उनका जो रोड शो होता था और मोदी मोदी ये सब जो नारे लगवाए जाते थे, लोग लाए जाते थे, फूल होता था, ये सब होता था, उसके ये सब करता धरता थे ऑस्ट्रेलिया में। उनके अभी उनको सजा हुई ऑस्ट्रेलियन कोर्ट से, वो भाई साहब सीरियल रेपिस्ट है, कई बलात्कारी मतलब वो नहीं, और एक वंस वो नहीं है, लगातार उसकी वीडियो बनाते हैं, उसका क्या क्या करते हैं। वो मानसिक रूप से बीमार एक व्यक्ति है जो वहाँ पे friends of BJP, overseas friends of BJP को का को लीड करता था। मैं इसके इसकी फ़ोटो वोटो नहीं लगा रहा हूँ मोदी जी के साथ, क्योंकि वो मालूम नहीं इसमें क्या क्या नहीं है। मैं इसका लिंक दे दे रहा हूँ आपको, आप लिंक पे जाइए, मेन उस पर दे रहा हूँ, आप लिंक पे जाइए, क्लिक करिए, पूरी स्टोरी खुद पढ़ लीजिए, क्योंकि मालूम नहीं इसमें देना क्या क्या इसमें आएगा, क्योंकि अब धीरे धीरे इन लोग भी बहुत सेंसिटिव होते जा रहे हैं कि मतलब मोदी जी के बारे में कोई बात मत कहिए। लेकिन यह है, दूसरा मुझे नहीं समझ में आया कि उनका क्या होगा। अब आपको याद दिलाने के लिए सिर्फ मेघालय के एक बीजेपी के लीडर थे, याद आया, बर्नार्ड मार्क साहब, अब वो M A R A के हैं, मर्क हैं, मारक हैं, एक एक भाई साहब हैं जिनको ये अच्छा लगता है कि मेरे सुबह से शाम तक मेरा उच्चारण और मेरा आवाज़ और मेरी ये सब पे उनको कमेंट करने में मज़ा आता है, तो ठीक है। तो मर्क हैं या मारक हैं, जो भी हैं बर्नार्ड साहब, ये बीजेपी के नेता हैं मेघालय के। अब इनकी क्या बात है, ये एक ब्रॉथल, अब ब्रॉथल को हिंदी में गंदे गंदे शब्द होते हैं, मैं उसको नहीं रिपीट कर रहा हूँ। वो लड़कियों का कि देह के व्यापार का काम इनका था, इनका काम, इनका व्यापार क्या था, ये वो इनका व्यापार था लड़कियों के जिस्म का धंधा, और ये फिर पकड़े गए थे। और ये बीजेपी के पहले भी ये थे बीजेपी के साथ, फिर बीजेपी मेघालय के वाइस प्रेसिडेंट भी थे, फिर बीजेपी के ऑफिशियल कैंडिडेट थे अगेंस्ट कोनार्ड संगमा तूरा से। ये कैंडिडेट अभी बनाए गए हैं जो दो चार महीने पहले जो इलेक्शन खत्म हुआ है उसमें। और ये सब जो इनके ऊपर आरोप हैं ये पुराने आरोप लगे हुए कि ये नहीं है कि उसके बाद आरोप लगे। तो बीजेपी ने बिल्कुल होश हवास में एक एक सज्जन जो ब्रॉथल चलाते थे, लड़कियों के जिस्म का धंधा करते थे, उनको अपना ऑफिशियल कैंडिडेट बनाया था। उसका भी मैं आपको वो दे रहा हूँ। वो हालांकि वो तो आप गूगल करेंगे, Bernard Marak Meghalaya MLA brothel runner, Meghalaya MLA sex racket, कुछ भी कर लीजिएगा, बड़े आदमी हैं, खूब फोटो मिल जाएंगे, सब कुछ मिल जाएगा। और बीजेपी के ये वो हैं। मुझे अभी भी नहीं समझ आता कि इस तरह के जो व्यभिचारी लोग हैं इसको वॉशिंग मशीन में, जैसे हमारे घर में वॉशिंग मशीन है तो उसमें तीन चार वो हैं, गर्म कपड़े, ठंड मतलब सूती कपड़े, रेशमी कपड़े, चार पांच। तो उसमें एक भ्रष्टाचार वाला तो बहुत बढ़िया उनका काम करती है, उनकी वॉशिंग मशीन बीजेपी की, भ्रष्टाचार वाला खर्र साफ करके वो बिल्कुल झक सफ़ेद होके बाहर निकल आता है आदमी। ये सदाचार वाली को थोड़ा एडजस्ट करना होगा। ये जो रेप वेप वाला मामला है ना, काफ़ी लोग आ रहे हैं भाई, इतने लोग आ रहे हैं, क्योंकि तो उसको ज़रा एडजस्ट करिए जिससे इसको भी सदाचारी बन के बिल्कुल बाहर से आदमी निकले, सदाचारी होके आपके, क्योंकि आपके पास तो मशीन है ही, कोई आपको कहीं से लाना भी नहीं है। Thank you so much, धन्यवाद।